Welcome back to my study channel. Friends, आज हम डिस्कस करेंगे JKSSB Class-IV exam expected cut off. Cut off के बारे में अगर हम बात करें फ्रेंड्स, तो उससे पहले हम अगर देखें तो एग्ज़ाम जो है वो कैसा था, आप सभी को पता है फ्रेंड्स, मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है कि एग्ज़ाम कैसा था, बिकॉज आपने एग्ज़ाम दिया है, ठीक है। सो, यहाँ पे इस बार जो कट ऑफ है वो रहने वाला है बहुत ही लो। उसके रीजंस जो है वो क्या हैं उसके बारे में अभी हम डिस्कस करेंगे। So without wasting time let's start. सबसे पहले अगर हम बात करें फ्रेंड्स तो aspirants appeared in the exam, कितने कैंडिडेट्स जो है अपीयर्ड हुए थे एग्जाम, एग्ज़ाम में, तो टोटल नंबर ऑफ कैंडिडेट्स जो है अगर हम बात करें तो अप्रोक्स 3.23 लाख कैंडिडेट जो है वो इसमें अपीयर हुए थे। तो अगर हम बात करें कि एक पोस्ट के लिए कितने कैंडिडेट्स जो है कंपटीशन में हैं, तो यहाँ पे एक पोस्ट के लिए 38 कैंडिडेट जो है या फिर अप्रोक्स 40 कैंडिडेट्स जो है वो कंपटीशन में हैं। अच्छा, अभी इन 40 कैंडिडेट्स में से जो है वो कैंडिडेट्स भी यहाँ पे उन्होंने भी फॉर्म भरा है जिन्होंने सीजीएल का एग्ज़ाम दिया है या कुछ एक जो है सीजीएल में क्वालिफाई भी हुए हैं और उनका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन हो चुका है। इसी में पंचायत अकाउंट असिस्टेंट का एग्ज़ाम जो हुआ था उसमें क्वालिफाई होने वाले बच्चे जो है जो कि फाइनल लिस्ट का वेट कर रहे हैं, उन्होंने भी इस एग्ज़ाम में पार्टिसिपेट किया है। इसके अलावा सीजीएल में जो बच्चे 2018 में जिन्होंने टेस्ट क्वालिफाई किया है और उनका जो स्किल टेस्ट है वो हो चुका है, वो भी यहाँ पे जो जम्मू कश्मीर के रहने वाले हैं उन्होंने भी यहाँ पे जो है इस एग्ज़ाम में, अ, पार्टिसिपेट किया है। कहने का मीनिंग ये है कि अनएम्प्लॉयमेंट होने की वजह से बहुत सारे कैंडिडेट्स जो है, क्योंकि जिन जिन को भी जॉब नहीं मिली है उन्होंने सभी ने जो है कोशिश की है कि हम जो है इस एग्ज़ाम में भी फॉर्म लगाएं और इसमें अपीयर हों, और वो अपीयर हुए हैं, कुछ एक नहीं हुए हैं, बट मैक्सिमम कैंडिडेट्स जो है अनएम्प्लॉयमेंट की वजह से यहाँ पे भी अपीयर हुए हैं। अच्छा, अभी कट ऑफ जो है लो रहने के जो रीजंस हैं वो ये सारे के सारे बनेंगे। वो कैसे बनेंगे मैं आपको बताता हूँ उसके बारे में। अच्छा, उसके बारे में अगर हम बात करें लेवल ऑफ एग्ज़ाम, तो फ्रेंड्स आप सभी को पता है, क्योंकि आपको मुझसे बेटर नॉलेज है कि आपका जो एग्ज़ाम है वो कैसा हुआ, लेवल ऑफ एग्ज़ाम कैसा था। Level of exam was really very difficult. अभी अगर इन सभी बातों को देखें तो भाई कट ऑफ जो है आपका ऑब्वियसली लो जाने वाला है। अच्छा, उसके बारे में अगर हम बात करें कि नॉर्मलाइजेशन अगर होता है तो आपके मार्क्स जो है वो पक्का बढ़ेंगे, इसमें कोई भी दो राय नहीं है।
इसके बारे में अगर हम बात करें फ्रेंड्स, तो अगर सपोज करो कि सीजीएल का अभी रिजल्ट आने वाला है, उसके बारे में C H S L two thousand eighteen का रिजल्ट आएगा जून में। इसके बारे में बैंकिंग के बहुत सारे एग्ज़ाम हुए हैं जिनका अभी प्रोसेस में है और बहुत जल्द रिजल्ट आने वाला है। तो अगर JKSSB Class-IV के एग्ज़ाम से पहले उनका रिजल्ट आता है फ्रेंड्स, तो ओबियसली जो कैंडिडेट्स वहाँ सेलेक्ट होंगे वो प्रेफरेंस देंगे उसको, ना कि क्लास फोर के जॉब को प्रेफरेंस देंगे वो। तो वो लोग जो है वहाँ पे ज्वाइन करेंगे। तो इससे क्या होगा कि जो लोग जो है कम मार्क्स ले रहे हैं उनका जो है वेटिंग लिस्ट में नंबर आएगा और वो लोग जो है वहाँ पे अपॉइंट होंगे। क्लियर? तो इसके बारे में अगर हम बात करें एक्सपेक्टेड कट ऑफ की फ्रेंड्स, तो आइए चलते हैं कट ऑफ की तरफ। अभी यहाँ पे अगर माई स्टडी चैनल के कट ऑफ की बात करें फ्रेंड्स, तो जनरल का कट ऑफ रहने वाला है 40 और 45 के बीच में, इससे एबव नहीं जाएगा। अगर आपके मार्क्स 40 प्लस हैं और आप जनरल कैटेगरी से हैं फ्रेंड्स, तो आपका चांसेस बनते हैं सेलेक्ट होने के, आपका मेरिट लिस्ट में नाम आएगा। ऐसी हमारी शुभकामनाएँ हैं। नेक्स्ट है यहाँ पे इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन, तो आप, आपके मार्क्स अगर 35 प्लस हैं, मीन्स आपका कट ऑफ रहने वाला है 35 से लेकर 40 के बीच में। तो अगर आपके मार्क्स 35 प्लस हैं फ्रेंड्स, तो आपका नाम मेरिट लिस्ट में आने के पूरे पूरे चांसेस हैं। नेक्स्ट चलते हैं, अगर हम बात करें एससी की, तो आपका कट ऑफ रहने वाला है 35 से लेके 40 के बीच में, ठीक है। अगर आपके मार्क्स 35 प्लस हैं तो आपके चांसेस बनते हैं मेरिट लिस्ट में आने के। नेक्स्ट चलते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे अगर हम बात करें आरबीए, तो आरबीए का कट ऑफ रहने वाला है 30 से लेके 35 के बीच में। मीन्स अगर आपके मार्क्स 35 प्लस हैं तो आपके चांसेस बनते हैं मेरिट लिस्ट में आने के। नेक्स्ट अगर हम बात करें एसटी की, तो फ्रेंड्स आपका कट ऑफ रहने वाला है 22 से लेके 25 के बीच में। अगर आपके मार्क्स 22 से लेके 25 के बीच में, मीन्स कहने का कि अगर आपके मार्क्स 25 प्लस भी हैं तो आपके चांसेस बनते हैं मेरिट लिस्ट में आने के। नेक्स्ट अगर हम बात करें पीएसपी, पहाड़ी स्पीकिंग पीपल, तो फ्रेंड्स आपके मार्क्स अगर 20 से लेके 25 के बीच में हैं, 25 प्लस, सॉरी 20 प्लस अगर आपके मार्क्स हैं तो आपके चांसेस हैं मेरिट लिस्ट में आने के, ठीक है। उसके बाद में चलते हैं next ALC, actual line of control, 20 plus अगर आपके मार्क्स हैं तो आपके चांसेस बनते हैं मेरिट लिस्ट में आने के।
नेक्स्ट अगर हम बात करें ओएससी की, ओएससी में अगर आपके मार्क्स ट्वेंटी प्लस हैं फ्रेंड्स, ट्वेंटी से लेकर ट्वेंटी फाइव के बीच में, तो आपके चांसेस पूरे पूरे बनते हैं वो भी मेरिट लिस्ट में आने के। नेक्स्ट फ्रेंड्स अगर हम बात करें नेक्स्ट जो कैटेगरी है वो है एक्स सर्विसमैन भाई। तो अगर हमारे एक्स सर्विसमैन भाइयों का कट ऑफ जो है वो यहाँ पे रहने वाला है फिफ्टीन से लेकर ट्वेंटी के बीच में। मीन्स कहने का यह है कि अगर आपके मार्क्स फिफ्टीन प्लस हैं तो फ्रेंड्स आपको कोई रोक नहीं सकता मेरिट लिस्ट में आने से। पहले मैंने बोला कि आपके चांसेस बनते हैं, बट एक्स सर्विसमैन भाइयों के मार्क्स अगर फिफ्टीन से लेके ट्वेंटी के बीच में है तो आपको कोई रोक नहीं सकता मेरिट लिस्ट में आने से। बिकॉज फ्रेंड्स आपने देखा होगा पंचायत अकाउंट्स असिस्टेंट में हमने जो प्रेडिक्शन की थी कट ऑफ की, अभी भी आप अगर आप यूट्यूब के ऊपर जाके देखें तो जो हमारा कट ऑफ है उससे ऊपर कट ऑफ नहीं गया है ऑल कैटेगरीज का अगर देखा जाए तो। और एक्स सर्विसमैन भाइयों का कट ऑफ जो है बहुत ही लो गया था वहाँ पे। हालांकि यहाँ पे प्रॉब्लम ये रहती है कि बहुत सारे जो हमारे एक्स सर्विसमैन भाई हैं वो जॉब में रहने की वजह से जो है थोड़ा सा जो है टच में नहीं रहते, इसलिए जो है उनका कट ऑफ जो है वो क्या जाता है, लो जाता है। सो फ्रेंड्स यहाँ पे आपका कट ऑफ रहने वाला है फिफ्टीन से लेकर ट्वेंटी के बीच में। सो आई होप आपको ये क्लियर हुआ होगा कि आपका कट ऑफ जो है वो आपका मीन्स कहने का कि जो क्लास फोर का एग्ज़ाम देने वाले जो कैंडिडेट्स हैं इनका कट ऑफ इतना लो कैसे जाएगा, उसके रीजंस मैंने आपको बता दिए कि बहुत सारे कैंडिडेट्स ऐसे हैं जिन्होंने और बाकी वाले जो एग्ज़ाम्स हैं उनमें भी पार्टिसिपेट कर रखा है और उनका रिज़ल्ट वहाँ पे आने वाला है, और वो लोग जो है अगर उनका रिज़ल्ट वहाँ पे पहले आता है तो ओबियसली वो लोग वहाँ पे ज्वाइन करेंगे। और यहाँ पे जो वेटिंग लिस्ट में आने वाले कैंडिडेट्स हैं उनको प्रेफरेंस मिल जाएगी ज्वाइन करने के लिए। सो फ्रेंड्स ये था आज का expected cut off. I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। Thanks for watching this video friends. अगर वीडियो अच्छा लगा तो आप लाइक कर सकते हैं friends. Once again thanks for watching this video. Prepare well, perform well. जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फ्रेंड्स। Bye bye.